हेलो प्यारे बच्चों, lakshman classes में आपका स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा दस की विज्ञान चैप्टर नंबर टू, अम्ल क्षारक एवं लवण। आज का टॉपिक है लवण क्या होता है। तो बेटा Salt kya hota h, लवण क्या होता है, इस पर हम आज डिस्कशन करने वाले हैं। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है। देखो बेटा ध्यान दें, जब अम्ल और क्षारक मिलते हैं, जब अम्ल और क्षारक मिलते हैं तो क्या होता है बेटा। अम्ल का एक एग्जाम्पल ले लो, कोई भी एच सी एल ले लो, H C L plus N A O H, ठीक है बेटा, H C L plus N A O H. H C L क्या है, कोई भी अम्ल है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और ये क्षारक है। जब अम्ल और क्षारक मिलते हैं, जब अम्ल और क्षारक मिलते हैं तब लवण बनता है और पानी प्राप्त होता है। देखो बेटा, जब ये दोनों चीज मिलती हैं तब बनता है लवण, N A C L, N A C L, तब बनता है बेटा एन ए सी एल, बनता है एन ए सी एल, ठीक है। और प्राप्त होता है हमारे लिए बेटा, देखो एच, एच और O H two O, S two O, ये रहा पानी बेटा। ये है नमक, क्या है नमक, खाए हो ना, नमक है, इसको लवण कहते हैं, लवण। और यहाँ क्या प्राप्त हुआ, यहाँ प्राप्त हुआ जल या पानी। बात समझ में आई बेटा, ठीक है। देखो जब अम्ल और क्षारक मिलते हैं तब लवण प्राप्त होता है और पानी बनता है। कुल मिला के हमसे पूछा जा रहा है कि लवण क्या होता है, Salt kya hota h, ठीक है। Salt की परिभाषा क्या होगी, जब अम्ल और क्षारक मिलते हैं, जब अम्ल और क्षारक मिलते हैं तब बनने वाले उत्पाद को लवण कहते हैं, तब बनने वाले मटेरियल को लवण कहते हैं। लिखो बेटा डेफिनेशन लिखो, जब अम्ल, जब अम्ल, जब अम्ल और क्षारक, जब अम्ल और क्षारक आपस में मिलते हैं, आपस में मिलते हैं तब, तब, तब लवण बनता है, तब लवण बनता है, ठीक है। आपस में मिलते हैं तब बनने वाले नए उत्पाद को, तो ऐसे कर लो, तब बनने वाले नए उत्पाद को, तब बनने वाले, तब बनने वाले नए उत्पाद को क्या कहते हैं बेटा, लवण कहते हैं, लवण कहते हैं, ठीक है। जब हम, जब अम्ल और क्षारक मिलते हैं तब बनने वाले उत्पाद को लवण कहते हैं, या इसको ऐसे लिख सकते हो, जब अम्ल और क्षारक अभिक्रिया करते हैं तब बनने वाले उत्पाद को लवण कहते हैं, वो भी ठीक है। बेटा रेफरेंस लिख गया आपका, और ये एग्जाम्पल आप नोट कर लो, ये एग्जाम्पल आप नोट कर लो, रिएक्शन छाप लो बेटा। सर में आगे लवण क्या होता है, ठीक है बेटा, बिल्कुल समझ में आ रही है, लिखने में क्या दिक्कत आ रही है, है ना। हेडिंग हेडिंग डालेंगे बेटा अम्ल के उदाहरण, रिएक्शन लिखने के बाद हेडिंग डालो अम्ल के उदाहरण, उदाहरण भैया उदाहरण। अच्छा, सबसे फेमस Salt का नाम बताओ बेटा, सबसे फेमस लवण का नाम, सबसे फेमस का नाम बताओ लवण का, सबसे फेमस लवण कौन सा होता है बता दो बच्चों। सबसे फेमस Salt का नाम बताइए बच्चा, सबसे फेमस Salt का नाम बाद में बताएगा, तब तक कमेंट करो फटाफट। अपन तब तक इसका एग्जाम्पल बताता है कि लवणों के बेटा, लवण के एग्जाम्पल क्या होंगे देखो बेटा, लवण के उदाहरण, ठीक है, लवण के उदाहरण। तो लवण के उदाहरण क्या क्या ले लें बेटा, देखो N S C L, N A C L, Z N S O four, C O S O four, F E S O four, ठीक है ना, M G S O four, K N O three, नहीं इतना ठीक है, F E S O four, M G S O four आदि। ये क्या है बेटा, Salt है, लवण है, ठीक है। अब बताओ सबसे फेमस Salt कौन सा है बेटा? सबसे फेमस Salt ना पता है, हमारे बता देता है, हम बताते हैं। सबसे फेमस Salt है नमक, नमक is called सबसे फेमस Salt, नमक is called सबसे फेमस Salt, नमक is called सबसे फेमस Salt, ठीक है। आपसे कोई कहे सबसे फेमस लवण का नाम बताइए तो क्या बताएंगे आप? नमक, क्योंकि नमक को बच्चा बच्चा जानता है, बच्चा बच्चा जानता है नमक के बारे में। आप भी तो बच्चा है, हाँ आप भी जानता होगा बच्चा, जानते हो कि नहीं बेटा? अब बात करते हैं साधारण नमक की। साधारण नमक किसे कहते हैं? हेडिंग डालेंगे बेटा साधारण नमक। अभी हमने क्या पढ़ा था? अभी हमने पढ़ा था Salt के बारे में कि लवण क्या होता है। अब हम पढ़ रहे हैं, स्पेशल हेडिंग है साधारण नमक, साधारण नमक, ठीक है बेटा। तो अब साधारण नमक की परिभाषा कैसे लिखेंगे बेटा? साधारण नमक की परिभाषा भी ऐसी ही होगी, जब अम्ल और क्षारक आपस में मिलते हैं। बेटा अम्ल और क्षारक ना कहो यहाँ पर, यहाँ कहेंगे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सोडियम हाइड्रोक्साइड। बेटा यहाँ क्या कहेंगे? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल N H C L, H C L क्या होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है। जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और sodium hydroxide N A O H, N A O H उसको बोलते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सोडियम हाइड्रोक्साइड आपस में क्रिया करते हैं तब बनने वाले उत्पाद को नमक कहते हैं। तो बनने वाले उत्पाद को बेटा क्या कहते हैं? साधारण नमक कहते हैं। समझ में आया? तो आप कहते हो सर अभी ये चीज़ अभी पहले बताई थी, वो Salt का बताई थी। बेटा Salt, Salt ही नमक है और नमक ही Salt है, तो आपको दो दो बार क्यों लिखवा रहे हो बेटा? ऐसा है देखो, जब कोई भी अम्ल और कोई भी क्षारक आपस में मिलते हैं, कोई भी कुछ भी हो सकता है, जब कोई भी अम्ल और कोई भी क्षारक, कोई भी अम्ल और कोई भी क्षारक आपस में मिलते हैं तो बनने वाले उत्पाद को हम लवण कहते हैं। नमक नहीं, क्या कहते हैं? लवण। नमक नहीं, क्या कहते हैं? लवण कहते हैं। लेकिन जब क्षारक एन ए ओ एच हो और अम्ल एच सी एल हो, जब यही दोनों चीज़ फिक्स हो, जब अम्ल एच सी एल हो, क्षारक एन ए ओ एच हो, तो जो उत्पाद बनेगा उसको लवण कहते हैं। समझ में आ गया बेटा बात? यहाँ स्पेशल है, लिखो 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 बेटा, अपने लिखो। जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल सोडियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया करता है, जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल सोडियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया करता है तब बनने वाले उत्पाद को लवण कहते हैं, तब बनने वाले उत्पाद को लवण कहते हैं। ठीक है, ये चीज़ को नोट करो, एक साथ नोट, फटाफट नोट करो बेटा, फटाफट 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 जल्दी से नोट करो। हो गई नोट? ठीक है, दो बेटा नोट लिखो, उसके नीचे नोट, नोट लिखो बेटा, चवन्नी वाला, चवन्नी वाला नोट, चवन्नी वाला, चवन्नी वाला जानते हो नहीं ना? चवन्नी का नोट होता ही कहाँ यार, चवन्नी का होता सिक्का होता था पहले ज़माने में, तुमने तो देखा भी नहीं होगा। ठीक है बेटा, बहुत चौक वॉक लग रही है यार, मुंह पे, नाक पे, हाथ पे, पता नहीं कहाँ कहाँ। बेटा नोट में पहला पॉइंट लिखेंगे, सबसे फेमस Salt नमक को कहते हैं। सबसे फेमस Salt किसको कहते हैं बेटा? नमक को कहते हैं। सबसे फेमस Salt कौन सा होता है? नमक होता है। लिखो, सबसे फेमस Salt नमक को कहते हैं, सबसे फेमस Salt नमक को कहते हैं। दूसरा पॉइंट लिखेंगे बेटा, नमक का उपयोग हम स्वादिष्ट खस्ता भोजन बनाने में करते हैं। नमक का उपयोग हम भोजन बनाने में करते हैं। बेटा नमक का उपयोग कहाँ करते हो तुम लोग? भोजन बनाने में करते नहीं करते हैं हम लोग? नमक का उपयोग हम भोजन बनाने में करते हैं। नमक का उपयोग हम भोजन बनाने में करते हैं। ठीक है बेटा, तो अब हम बात करने वाले हैं हमारे दैनिक जीवन में उपयोगी कुछ पदार्थ के बारे में कि कौन-कौन से हमारे दैनिक जीवन में उपयोगी पदार्थ हैं जो कि बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं बेटा। ब्लैक पेन से लिखेंगे हमारे दैनिक जीवन में उपयोगी पदार्थ। हमारे भैया तुम्हारे भी है ना, ये खुद मत हो कि हमारे हमारे दैनिक जीवन तुम्हारे में है ही नहीं। हमारे दैनिक जीवन में, हमारे दैनिक जीवन में, हमारे दैनिक जीवन में उपयोगी पदार्थ, उपयोगी पदार्थ।
बेटा कौन कौन से पदार्थ हमारे दैनिक जीवन में उपयोगी होते हैं, ये सबसे पहला हम नाम लें तो मैं सारे पदार्थ लिख देता हूँ एक साथ में, फिर एक एक करके डिटेल से समझाऊंगा। तो सारे पदार्थ लिखना बहुत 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 ज़रूरी है और सब ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। तो मैं सबके नाम लिखता हूँ बोर्ड पर और आप इसको नोट करेंगे, ठीक है। चाहो साथ साथ नोट करते जाओ बेटा। जो पहला है उसका नाम है viranjak churn, viranjak चूर्ण, ठीक है। ये बहुत उपयोगी पदार्थ है, इसको Bleaching powder भी कहते हैं, Bleaching powder, Bleaching powder भी कहते हैं उसको बेटा। और इसका जो सूत्र होता है, इसका जो रासायनिक सूत्र होता है बेटा, जो इसका सूत्र है वो होता है CaOCl2। याद कर लेना इसका सूत्र बेटा, रासायनिक नाम भी और सूत्र भी, ठीक है। अब रासायनिक नाम देखते हैं इसके बेटा, रासायनिक नाम बेटा याद कर लेना, सब पूछता है ही है, ठीक है। रासायनिक नाम होता है इसका कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है बेटा। क्या बोलते हैं इसको हम, तो बेटा कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है बेटा, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। या इसको हम हाइपो भी पढ़ देते हैं कभी कभार, ठीक है। इसका नाम हम ये लिख सकते हैं कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, इसका ये रासायनिक नाम है, याद कर लेना, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, ठीक है बेटा। चलो दूसरे की बात करते हैं, दूसरा कौन सा, दूसरा हम पढ़ेंगे बेकिंग सोडा। कौन सा पढ़ेंगे बेटा हम, बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा, ठीक है। इसको बोलते हैं खाने का सोडा। क्या बोलते हैं इसको बेटा हम, खाने का सोडा। आप ऐसा करो ना बेटा, ये जो ये लिख रहा हूँ ऊपर वाली लाइन, ये लिखो ब्लैक पेन से आप, ठीक है। उसके बाद बेटा मैं लिखता हूँ सूत्र, सूत्र ये लिखो ब्लैक पेन से सूत्र, उसके बाद देखो ये नीले पेन से सूत्र जो भी है बेकिंग सोडा का क्या सूत्र होता है, NaHCO3, ये लिखो, ये लिखो नीले पेन से, ठीक है। उसके बाद लिखता हूँ रासायनिक नाम, रासायनिक नाम इतना ब्लैक पेन से लिखो, ठीक है। उसके बाद नीले पेन से लिखो रासायनिक नाम। रासायनिक नाम बेटा इसका क्या होगा, sodium hydrogen carbonate, sodium hydrogen carbonate, sodium hydrogen carbonate, ठीक है। या इसको हम बाय भी पढ़ते हैं, सोडियम बाय कार्बोनेट भी लिख सकते हो, सोडियम बाय कार्बोनेट लिख लेना अपने आप, सोडियम बाय कार्बोनेट मैं ही लिख देता हूँ यहाँ, तुम थोड़े आलसी हो। सोडियम बाय कार्बोनेट इसका रासायनिक नाम है, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा धावन सोडा, कपड़ा धोने वाला ना, धावन सोडा, धावन सोडा इसको बोलते हैं बेटा हम कपड़े धुलने वाला सोडा, ठीक है, कपड़े धोने का सोडा, कपड़े धोने का सोडा। इसका सूत्र क्या होता है बेटा? इसका सूत्र देखें हम, N A two C O three, N A two C O three into ten S two. बस लिख लो बेटा, आप याद करें, टेंशन मतलब मैं करवा दूंगा लास्ट तक आपको, ठीक है, सब याद हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं बेटा रासायनिक नाम, रासायनिक नाम, इसका नाम हो जाएगा बेटा सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, है ना, sodium carbonate, sodium carbonate decahydrate, sodium carbonate decahydrate, decahydrate, ठीक है। लास्ट रह गया बेटा प्लास्टर ऑफ पेरिस, जो कि मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, इतना आप नोट कर लो बेटा इसको फटाफट लिखवाता हूँ, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। फिर सभी को एक करके डिटेल से चर्चा करेंगे सभी पे हम, तो बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, और बोर होने की जरूरत नहीं है। मैं लिख रहा हूँ तो आपको बुरा फील होता होगा, बोरिंग लगता होगा, लेकिन समझाऊंगा अभी ना एक एक चीज़ को बहुत बढ़िया से, तब आपको बहुत क्लियरिटी समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो बेटा हाँ, लाइन चल रही थी, लाइन कॉपी पे से लाइन खींच लेना है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो लाइन खींच रही थी, नेक्स्ट नेक्स्ट जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस लास्ट है ये, ठीक है। फिर आपको ज़्यादा नहीं लिखना है, plaster of Paris, plaster of Paris. देखना ये कितनी, ये कितना हाथ में लग रहा है, ये क्या कहते हैं इसको, क्या कहते हैं चौक का, क्या कहते हैं इसको, पता ही क्या कहते हैं यार। सूत्र होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का C A S O four, C A S O four half H two O, ठीक है। या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं बेटा, अगर दो से गुणा कर दोगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर two C A S O four, ठीक है, उसका तो एच टू ओ लिख सकते हो यहाँ पर, ऐसे लिख सकते हो अगर दो से गुणा कर दो इस सूत्र में तो, ठीक। अब बेटा क्या काम करें, अब हम देखते हैं इसका रासायनिक नाम, रासायनिक नाम बेटा इसका नाम है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। बेटा कैल्शियम, बेटा ये हो गया, दो बेटा ये हो गया कैल्शियम सल्फेट, हाफ को बोलते हैं hemi, hemihydrate, calcium sulphate hemihydrate, calcium sulphate hemihydrate, ठीक है। या इसको हम लिख सकते हैं कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट, ठीक है। बेटा देखो मैं आपको खूब अच्छे से समझा रहा हूँ, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि मैं हल्के पढ़ा रहा हूँ तो आप वीडियो की स्पीड बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। अब वीडियो चलता होगा बेटा, देखो आपके कैमरे के जो वीडियो चलता होगा उसको इधर देखो बेटा, सेटिंग का ऑप्शन होगा ऊपर देखो कॉर्नर पे, इधर सेटिंग का ऑप्शन होगा, सेटिंग पे क्लिक करो बेटा, स्पीड का साइन आता होगा, कहीं ना कहीं लिखा हुआ होगा स्पीड शायद, स्पीड पे क्लिक करो और वहाँ पे स्पीड देख लो क्या स्पीड रखना चाहते हो आप, ठीक है। तो स्पीड बढ़ा करके भी देख सकते हो अगर आपको बोरिंग सा फील होता हो तो। देखो बेटा मैं तो बिल्कुल ऑफलाइन क्लास की तरह पढ़ा रहा हूँ, बात ये है आपके लिए। अगर मैं ऑनलाइन तरह पढ़ाता होता ना तो इतने डाटा सब छाप कर रखता बोर्ड पे, डाटा छाप कर रखता, इससे मेरा भी बच्चा समय बच जाता और आपका भी। लेकिन बात ये बेटा ना वो ऑनलाइन क्लास की तरह हो जाता, ऑफलाइन का मज़ा नहीं आता उसमें, ठीक है। तो अब हम bleaching powder को एक्सप्लेन करते हैं। चलो bleaching powder क्या होता है, ठीक है। अब हम क्या काम करेंगे बेटा, bleaching powder को एक्सप्लेन करेंगे। Bleaching powder, तो फर्स्ट अपना हेडिंग हो जाएगा बेटा bleaching powder या विरंजक चूर्ण। विरंजक चूर्ण, एक लाइन हेडिंग डाल के, एक, एक लाइन छोड़ हेडिंग डालना है, विरंजक चूर्ण, ये क्या कहते हैं उसको, bleaching powder, bleaching bleaching powder, ठीक है। सूत्र क्या बताया था अभी हमने आपको, उसका सूत्र है CaOCl2, रट्टा मार लेना बढ़िया। रासायनिक नाम बताओ बेटा, क्या बताया था, रासायनिक नाम, रासायनिक नाम है calcium oxy, calcium oxy, calcium oxychloride, ठीक है। अब देखते हैं बनाने की विधि, कि भैया बनाने की विधि क्या है इसकी, ठीक है बेटा। बनाने की विधि, बनाना कैसे है इसको, ये चीज़ देखते हैं हम, ठीक है बेटा। सुनो बेटा, जब बुझे हुए चूने में क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं, बुझा हुआ चूना जानते ही हो, जो बाजार से लेके आते हैं डेली वाला चूना, हम लोग बाजार से लेके आते हैं, डेली होती है, डेली डेली वाला चूना होता है बेटा, बाजार से लेकर के आते हैं, फिर कट्टे में होता है, फिर उसको क्या करते हैं, पानी में भिगोते हैं हम, है ना। देखो हमारे घर पे ऐसा पतीला था, ऐसा ऐसा पतीला था, ऐसा बड़ा सा, दूध रखते थे ना पहले इसमें, ऐसा बड़ा सा पतीला था, इसमें बेटा हम चूना डाल देते थे, चूना, चूने के टुकड़े पड़े हुआ हुआ करते थे ऐसे करके, तो ये वो कहलाता है बिना बुझा हुआ चूना। क्या कहलाता है? बिना बुझा हुआ चूना, ठीक है। और फिर डालते हैं बेटा इसमें हम पानी डाल, क्या डालते हैं? पानी। और इस चूने का सूत्र होता है सी ए ओ, पानी का सूत्र होता है एच टू ओ, ठीक है बेटा। ये बिना भुजा हुआ चूना है और ये पानी है, इसको मिक्स करते हैं। उसके बाद क्या होता है बेटा, इसमें खोला निकलता है, तेज़ी से, बहुत तेज़ आँच निकलती है इसमें से, गर्माहट होती है, भरोसा नहीं तो आप हाथ डाल के देखना, गर्माहट होगी, पतीला पकड़ लेना ऊपर से यार, कहीं हाथ डालो जल जाएगा, गाली दोगे मुझे, ठीक है। तो पतीला पकड़ देना, गर्म पड़ जाएगा। तो बेटा क्या है, यहाँ से ऊष्मा निकलेगी, हीट निकलेगी और हमारे लिए फिर क्या होगा, पानी ऊपर आ जाएगा और चूना नीचे बैठ जाएगा, तो उसको कहते हैं बुझा हुआ चूना, ठीक है। इसको रिएक्शन समझना चाहो तो ऐसे लिख देते हैं, H two O plus C A O H का होल टू सी ए ओ, ठीक है, मतलब बुझा हुआ चूना प्लस पानी, दोनों को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। ये क्या हो गया, बुझा हुआ चूना। ये क्या हो गया बेटा, बुझा चूना। ये बुझे हुए चूने का सूत्र होता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। समझ में आया? बुझा हुआ चूना क्या होता है बेटा, बिना बुझे चूने में जब पानी मिला देते हैं तब जो प्रोडक्ट बन के आता है उसको बुझा हुआ चूना कहते हैं। समझ में आया बेटा? तो ये रहा बुझा हुआ चूना, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा था, क्या बता रहा था मैं आपको बता रहा था Bleaching powder बनाने की विधि, ठीक है। तो इसमें बुझे हुए चूने का यूज होता है। तो बुझा हुआ चूना क्या होता है मैंने आपको समझा दिया बेटा। अब देखो ध्यान से देखना बेटा, देखो हमारे पास बुझा हुआ चूना है, ठीक है। ये है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस बुझा हुआ चूना है। इसमें जब क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं सी एल टू, तो देखो क्या प्राप्त होता है, तो हमें प्राप्त होता है C A O C L two. C A O यहाँ से ले लो और सी एल टू ये रहा, C A O C L two, बचा क्या, दो एच और एक ओ, एच टू ओ। ये बना बेटा, ये बन गया viranjak churn, viranjak churn. समझ में आया? पर तो बनाने की विधि क्या हुई, बनाने की विधि ये हुई बेटा, जब बुझे हुए चूने में, जब बुझे हुए, जब बुझे हुए चूने में क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं, जब बुझे हुए चूने में क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं तब viranjak churn प्राप्त होता है। लिखो, लिखो तो बेटा बनाने की विधि में लिखो, लिखो, जब बुझे हुए चूने में, जब बुझे हुए चूने में क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं, जब बुझे हुए चूने में क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं तब viranjak churn बनता है। जब बुझे हुए चूने में क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं तब viranjak churn बनता है, तब viranjak churn बनता है, ठीक है बेटा। अब ये रिएक्शन नोट कर लो फटाफट, रिएक्शन नोट करो बेटा, हो गया रिएक्शन नोट, ठीक है। अब हेडिंग डालेंगे उपयोग, हेडिंग डालेंगे बेटा उपयोग, मतलब viranjak churn के उपयोग क्या है, है ना। तो बेटा मैं आपको बता दूं, देखो क्या उपयोग है इसके। जैसे कि ना मैं आपको बताऊं, पहले मैं जब इंटर में था बेटा तो मैं रूम पे रहता था, बहड़ी रूम पे रहता था ना वहाँ पर। और सैंताराम ढींगरा से इंटर किया हमने, वहीं रहते थे हम। तो बेटा हमारी बाल्टी थी ना, प्लास्टिक की बाल्टी थी, तो वो प्लास्टिक की बाल्टी बहुत गंदी हो गई थी, काली काली हो गई थी अंदर से। ठीक है बेटा, उपयोग में समझा रहा हूँ आपके लिए कुछ। हम बहली रहते थे बेटा रूम लेकर के, ठीक है, इंटर या बीएससी की बात है। तब क्या था, हमारी जो बाल्टी थी वो काली काली हो गई थी अंदर से। कौन यार इंटर इंटर गाड़ी थी, गाड़ी मतलब ये जो बाल्टी थी कौन धोता था ध्यान से। ये जो बाल्टी थी हमारी, बीकर बन गया यार साइंस वाला, कोई बात नहीं, बाल्टी मानो आप इसको, ठीक है, मैं बाल्टी ऐसे बना देता हूँ, अब बाल्टी लग रही है। तो बेटा ये बाल्टी थी हमारे अंदर से कैसी हो गई थी, अंदर से काली काली हो गई थी, बाल्टी अंदर से काली काली हो गई थी। तो हमारे मकान के बराबर में, हमारे कमरे के बराबर में एक भैया जी रहते थे, वो नगर पालिका में काम करते थे। तो उन्होंने हमसे कहा कि भाई ये बाल्टी काली है, साफ़ कर लो इसको। मैंने कैसे? बोला अरे मैं करता हूँ। मैंने कैसे? बोले मैं करता हूँ। उन्होंने क्या काम किया, इस बाल्टी के चारों तरफ उन्होंने कुछ वाइट कलर का सफ़ेद सफ़ेद पाउडर जैसा लगाया और पानी भिगो कर रख दिया। बोले साफ, अब साफ़ कर लेना इसको एक दो घंटे बाद। भिगो रख दिया। और मैंने जब दो घंटे बाद ना इसमें बेटा पानी डाला बाल्टी में, तो बाल्टी बिल्कुल क्लीन दूधिया हो गई, बिल्कुल साफ़ हो गई। तो क्या हुआ कि इसने क्या काम किया, विरंजक चूर्ण बेटा, तो क्या हुआ कि हमारी बाल्टी बिल्कुल क्लीन हो गई। तो ये मैंने उससे पूछा भाई ये बताओ, ये जो सफ़ेद कलर का पदार्थ है क्या जिसने तूने बाल्टी साफ़ कर दी? तो बोला भैया ये है viranjak churn या bleaching powder, ये नगर पालिका में मिलता है बेटा सफाई वफाई करने के लिए, टॉयलेट वगैरह होती हैं वहाँ पे जो गंदगी होती है ना नगर पालिका में, तो वहाँ पे छिड़क देते हैं ये, जहाँ गंदगी होती है टॉयलेट वगैरह पड़े होते हैं वहाँ पे ये छिड़क देते हैं bleaching powder के लिए। और bleaching powder का क्या काम होता है, bleaching powder जो होता है विरंजकीकरण का कार्य करता है। विरंजकीकरण का मतलब क्या, कलर उड़ाने का काम करता है, कलर उड़ा देता है। विरंजकीकरण का मतलब होता है कलर उड़ा देना। तो bleaching powder क्या काम करता है, कलर उड़ाने का काम करता है, मतलब विरंजकीकरण का, कलर उड़ाने को क्या कहते हैं साइंस के साइंस, विरंजकीकरण। तो bleaching powder क्या काम होता है बेटा, ये कलर उड़ाने का काम करता है, विरंजकीकरण का काम करता है। जीवाणुनाशक काम करता है, जहाँ पे हम डाल देते हैं ना गंदगी में, पानी वगैरह नाली वगैरह में, तो वहाँ के जीवाणु मर जाते हैं और बदबू खत्म हो जाती है, ठीक है ना। जीवाणुनाशक के रूप में काम करता है bleaching powder. और, और तुमने देखा होगा ना, अच्छा रंग उड़ाने में देखो, जैसे लड़कियाँ होती हैं ना, आज लड़कियाँ आजकल ब्लीचिंग बहुत करवाती हैं, लड़के भी कराते हैं ब्लीचिंग। दुकान पे गए, बैठ गए और कह दिए ब्लीचिंग कर दो, तो जो ब्लीचिंग करवाती हैं तो क्या होता है, उनके जो बाल होते हैं बेटा, बाल सुनहरे सुनहरे हो जाते हैं। क्यों? विरंजक जो होता है वो, वो विरंजकी, विरंजक जो होता है ना, कलर उड़ाने का काम करता है, तो बालों की कलर उड़ा देता है वो। तो लड़कियाँ कहती हैं गोरे हो गए, गोरे थोड़ी ना हो गए यार, बालों के कलर उड़ जाते हैं, विरंजकीकरण हो जाता है। और ये बताओ, जब ये विरंजक, जब ये जो viranjak churn है, bleaching powder है, ये bleaching powder टॉयलेट साफ कर सकते हैं, तो तुम्हारा मुंह क्यों नहीं होगा? ठीक है, कहने मतलब ये है टॉयलेट का कलर उड़ जाता है, बाल्टी का उड़ जाता है, तो तुम्हारा बेटा फेस का जो बाल है, बाल का कलर हो जाता है, बाल सुनहरे सुनहरे हो जाते हैं, तो तुम्हें लगता है फेस हमारा गोरा हो गया, फेस कुछ गोरा नहीं होता है उससे, ठीक है, बल्कि बहुत हानिकारक होता है ये, ज़्यादा मत करवाया करो ये ब्लीचिंग ब्लीचिंग वगैरह, ठीक है ना। तो बेटा जो ब्लीचिंग करते हैं ना, उसमें हंड्रेड परसेंट तो खैर नहीं होता है, क्रीम वगैरह होती है ना के बराबर उसमें bleaching powder पड़ा हुआ होता है, ठीक है ना, उसको ब्लीच कहते हैं। समझ में आ गया इसका उपयोग क्या है? इसका उपयोग है बेटा विरंजकीकरण के रूप में, कीटाणुनाशक के रूप में, है ना, ठीक है। ऊन को सिकुड़ बेटा उपयोग, उपयोग में बेटा फर्स्ट लिखेंगे, देखो बेटा जीवाणुनाशक के रूप में, जीवाणुनाशक के रूप में, ठीक है। नेक्स्ट जल शुद्ध करने में, जल को शुद्ध करने में। नेक्स्ट विरंजक के रूप में, विरंजक, विरंजक के रूप में, विरंजक के रूप में, ब्रैकेट में रंग उड़ाने में, विरंजक के रूप में, ब्रैकेट में रंग उड़ाने में। लास्ट ऊन को सिकुड़ने से बचाने में, ऊन को सिकुड़ने से बचाने में, ऊन को सिकुड़ने से बचाने में, ठीक है, इसके ये उपयोग होगा बेटा। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है बेकिंग सोडा, ये पढ़ाएंगे बेटा कल की वीडियो में, क्योंकि लेक्चर हो जाएगा बहुत लंबा, वरना तुम घुर्राटे मारोगे, तुम कहोगे आप बहुत लगवाते हैं, ठीक है बेटा। तो वीडियो अच्छा लगा तो कर दीजिए लाइक, चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय बेटा।